जोतिशास्त्र के अनुसार चार ऐसी राशिया हैं जो जातक करियर में रिस्क लेने के लिए हमेशा तियार रहते हैं तो आईए जानते हैं कौन सी है वो चार राशिया करियर में सफलता पाने के लिए कौन रिस्क नहीं लेना चाता है लेकिन अधिकतर लोग केवल वही रिस्क लेते हैं जहां पर उन्हें सफलता मिलने की गुंजाइश दिखाई देती है लेकिन जोतिशास्तर के अनुसार चार ऐसी राशिया हैं जो अपने सफल भविश्य के लिए रिस्क लेने को हमेशा त्यार रहते हैं इन में सबसे पहली राशी है मेश राशी, दूसरी है धनू, तीसरी है सिंग और चात्वी राशी है कुंब राशी ये राशी के जाद तक करियर में रिस्क लेने के लिए जाने जाते हैं और इनके इसी विवहार से ये लोग अपने करियर में सफलदा भी पा लेते हैं तो आईए अब इन चार राशियों के बारे में विस्तार से जानते हैं सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी की मेश राशी की जात तक अपने साहसी और नया रास्ता बनाने वाले जज़वे के लिए जाने जाते हैं ये लोग वातावरण में लगातार बदलाव और गती पसंद करते हैं और नेतरित्व की भूमी का समालने में जरा भी नहीं हिश्किचाते ये जातक जन्म से ही जोखिम लेने वाले होते हैं और अक्सर चुनौतियों पर विजय प्राप्त करने की अपनी प्रतिस परधा प्रकरती से प्रेरित रहते हैं फिर चाहे वह किसी नए वेफसाय को शुरू करना हो या फिर अपने करियर की दिशा में पूरी तरह बदलना हो मेश राशी के जातक हमेशा बिना किसी डर के सीधे लक्ष की और बढ़ने के लिए त्यार रहते हैं इनके अंदर एक अदम्य उर्जा होती है जो इन लगातार कुछ न कुछ करते रहने के लिए प्रेरित करती है ये सौभाव से सकारात्मक होते हैं और मुश्किल परिस्तितियों में भी डट कर सामना करते हैं अब बात करते हैं धनुराशी के जातकों की ये जातक हमेशा नए अनुभवों और तरक्की के राष्टों की तलाश करने वाले होते हैं ये जातक जन्मजात से ही साहसी और आशावादी होते हैं इनके मन में जिग्यासा की तीरवल अलग होती है और अंदेखे शेतरों में जानने समझने की गहरी चाओती है ये लोग ऐसे करियर की और खीचे चले जाते हैं जो उन्हें रोजमर्रा की निसरता से बुक्ती दिलाए और अनिशित्ता को खुले दिल से अपनाने की सीख दे बेखौफ रवेये और खुले विचार इन्हें उन भूमिकाओं के लिए उप्युक्त बनाते हैं जिन में अनुकूल शीलता और तीर्व बुद्धी की आवशक्ता होती है धनुराशी वाले सभाव से मिलनसार होते हैं और आसानी से नए लोगों से मिल जूल कर रहते हैं ये बहु मुखी प्रतिबा के धनी होते हैं और विबिन विश्यों में रूची रखते हैं साथ ही इनमे ज्यान को दूसरों के साथ बाटने की भी प्रवलिश्य होती है भी पाया जाता है ये लोग सुर्खियों में रहना पसंद करते हैं और अपने लक्षों को हासिल करने के लिए जोखिम लेने से पीछे नहीं हटते सिहराशी वालों में आत्म विश्वास और आत्म निर्भरता का भाव कूट कूट कर भरा होता है जो उन्हें अटूट संकल्प लेने के साथ अपनी महत्वकांशाओं को पाने के लिए प्रेना देता है चाहे रचनात्मक जुनून को पूरा करना हो या फिर कॉर्पुरेट जगत में उचे पदों को प्राप्त करना हो सिहराशी के जातक सफलता हासिल करने के लिए साहसी कदम उठाने से नहीं घबराते इनका व्यक्तित्व करिश्माई होता है और लोग इनकी और सहज रूप से आकरशित हो जाते हैं दूसरों की मदद के लिए हमेशा तत पर रहने वाले सिहराशी वाले वफादार और उदार होते हैं हाला कि कभी-कभी इनका एहंकार थोड़ा बढ़ सकता है लेकिन कुल मिलाकर ये सच्चे मित्र और प्रेमी साबित होते हैं अब बात करते हैं कुम्बराशी के जातकों की कुम्बराशी के जातक जीवन के प्रती अपने अपरंपरागत दृष्टी कोंड के लिए जाने जाते हैं ये सभाव से अनवेक्षक होते हैं और अपनी अनोखी सोच रखते हैं समाज में चली आ रही परंपराओं को चुनोती देने से नहीं घबराते कुम्बराशी वाले नवीन तम विचारों और प्रगती शील कारियों की और सभाविक रूप से आकरशित होते हैं सकारात्मक बदलाव लाने के लिए अकसर जोखें उठाने को भी तयार रहते हैं इनका विद्रोही सौभाव और स्वतंत्र आत्मा इन्हें ऐसे करियर के लिए उप्युक्त बनाता है जिन में रूडिवादी सोच से हट कर नया रास्ता बनाने की आवशक्ता होती है और उम्मीदों को तोड़ने की हिम्मत होती है दूसरों की भलाई की भावना रखने वाले कुमबराशी के जातक प्रबल समर्थक होते हैं ये भविश्य की ओर उनमुख विचार रखते हैं और सामाजिक कल्याण के लिए काम करने में विश्वास रखते हैं कुमबराशी के जातक थोड़े अलवेले और स्वतंतर विचारधारा रखने वाले होते हैं जिने बंधनों में रहना पसंद नहीं होता हलाकि ये अपने दोस्तों और प्रियजनों के बेहत वफादार होते हैं तो इस प्रिकार से ये चार आशी के जातक अपने करियर के लिए किसी भी प्रिकार का रिस्क लेने को तियार होते हैं यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ धन्यवाद